हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और IRCTC के बारे में। साथ ही हम दो स्टॉक के बारे में बात करेंगे जिनमें आपको कॉर्पोरेट एक्शंस देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो IRFC के लिए एक बड़ी अपडेट निकल के आई है जो कि रेलटेल से आपको रिलेटेड नजर आएगी। और यहाँ पे Q4 का जो सिनेरियो है, यानी कि Q4 के नंबर्स भी आपको आने वाले देखने को मिलने वाले हैं, तो उसमें क्या-क्या चीज़ें बन सकती हैं वो भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो सकती है अगर आपके पास इन दोनों में से कोई भी स्टॉक है या फिर आप प्लान कर रहे हो इस गिरावट में इन दोनों स्टॉक में से किसी भी स्टॉक में निवेश करने का। तो वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगे लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं IRCTC के बारे में। IRCTC में अगर आप देखोगे फ्राइडे का सिनेरियो तो आपको एक गिरावट का माहौल देखने को मिला करीबन 1.60% का। 705 पर आपको ये शेयर ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। स्प्लिट के बाद अगर आप देखोगे इस स्टॉक की जो पूरी कहानी है बिल्कुल चेंज होते हुए नजर आ रही है। जो स्टॉक हमेशा, चाहे वो गिरावट हो या फिर कैसा भी सिनेरियो हो, अच्छे रिटर्न्स देता था, वो आज के टाइम पे एक मूवमेंट अच्छा खासा दिखा नहीं पा रहा है। क्योंकि अगर आप यहाँ पे पिछला एक महीना भी देखोगे तो करीबन पौने ग्यारह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, यानी कि पिछले एक महीने के अंदर पिचासी रुपये का लॉस इनके शेयर होल्डर को हुआ है। तो डेफिनेटली जो पिछला एक महीना रहा है IRCTC के लिए वो काफ़ी हद तक अगर आप देखोगे तो ख़राब देखने को मिला है। लेकिन वहीं अगर आप यहाँ पे देखो पिछला एक साल तो अभी भी 108% के रिटर्न्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। यानी कि अगर आप देखोगे तो लॉन्ग टर्म का प्लेयर तो अभी भी ये नज़र आ रहा है इतनी बड़ी गिरावट के बाद भी। मेन चीज़ निकल के आती है कि क्या अभी इस टाइम पे एंट्री लेनी चाहिए या फिर नहीं। तो मैं आपको एक डेटा दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखो पिछले एक साल के रिटर्न तो मैंने आपको दिखाया, साथ ही अगर आप यहाँ पे देखोगे 18 अक्टूबर से जब इसने हाई बनाया था उस अब तक यानी कि 6 मई तक इसमें करीबन 40% का करेक्शन है। 40% का करेक्शन मतलब आधे प्राइस के आसपास आपको ये ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। यानी कि इस प्राइस, इसका स्टॉक का जो प्राइस होना चाहिए था वो 1400 के आसपास होना चाहिए था, जो कि आपको 700 रुपये के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। तो डेफिनेटली आधे प्राइस के आसपास आपको ये देखने को मिल रहा है। तो क्या ये सही टाइम है? तो आपको जब डेटा साफ साफ पता चल गया है कि जो स्टॉक जो कि एक अच्छे खासे लेवल पे ट्रेड करने लायक है, जिसमें फंडामेंटल्स में कोई इश्यू नहीं है, बाकी भी कोई इश्यू नहीं है, वो अगर इतने कम प्राइस पे ट्रेड कर रहा है तो डेफिनेटली मेरे अकॉर्डिंग तो एक अच्छा सिनेरियो बन सकता है, बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है। वहीं अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पर नजर डालें तो आपको प्रमोटर्स की होल्डिंग भी एक्स्ट्रा नजर नहीं आती, 67% नजर आती है। म्यूचुअल फंड अगर आप देखोगे तो 0.10% की होल्डिंग्स लेकर बैठे हुए हैं। साथ ही DIIs की भी अच्छी खासी होल्डिंग 5% से ज़्यादा की है। FIIs करीबन साढ़े छः परसेंट के आसपास की होल्डिंग है और करीबन 21 परसेंट के आसपास की होल्डिंग्स आपको यहाँ पे रिटेलर्स की देखने को मिल रही है। तो ये तो बात होगी शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ तो पता चल गई कि शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वो बिल्कुल डिसेंट है, इसमें कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आती है। लेकिन वहीं अगर हम बात करें इसके फाइनेंशियल्स के बारे में तो 2018 से 2020 तक अगर आप यहाँ पर देखो तो रेवेन्यू में बहुत ही तगड़ी ग्रोथ देखने को मिल रही है। साथ ही साथ कंपनी की जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आप देख पा रहे होंगे कि कहाँ से कहाँ तक ग्रो करते हुए नजर आई है। लेकिन वहीं अगर आप सोचोगे कि जो फाइनेंशियल्स है वो तो ख़राब है, क्योंकि 2021 में तो आपको बहुत बड़ा ड्रॉप देखने को मिल रहा है, तो उसके पीछे का रीज़न भी आपको पता है कि कोविड की वजह से जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ था सेक्टर, वो आपको IRCTC के सेक्टर यानी ट्रैवलिंग सेक्टर ही देखने को मिला था। ट्रेन्स बंद थी, सारी जो भी फैसिलिटीज़ थी वो सारी चीज़ें बंद थी, तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इस वजह से ड्रॉप है, अदरवाइज कोई भी इशू नज़र नहीं आता। तो इस बार के क्वार्टर फोर की एक्सपेक्टेशंस काफ़ी ज़्यादा सही नज़र आ रही हैं। चांसेस हैं कि इस बार ही एक अच्छा खासा प्रॉफिट ये कंपनी आपको दिखाए। तो जैसी डेट आएगी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। उससे पहले हम यहाँ पे IRFC के बारे में बात कर लेते हैं। तो IRFC में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो फ्राइडे के दिन इसमें भी एक बड़ी गिरावट देखने को मिली थी, करीबन 1.59% की, इक्कीस रुपये सत्तर पैसे की क्लोजिंग ये शेयर आपको बनाते हुए देखने को मिला था। इससे रिलेटेड एक अपडेट आ रही है जो कि मैं आपको डायरेक्टली दिखा देता हूं। RailTel corporation bags 20.81 crore order from IRFC, यानी कि कंपनी को अगर आप देखोगे तो इतने रुपीस के जो ऑर्डर हैं वो रिसीव हुए हैं IRFC से। यहाँ पे आगे अगर आप देख पाओगे तो RailTel corporation of India informed to the exchange regarding the major order secured by the company. As per the filing, the company has received the work order from IRFC for, uh, the implementation of the ERP and the other businesses modules along with the server of cloud hosting and DR services. तो डेफिनेटली आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कि इस कंपनी के भी जो कामकाज है वो दोनों ही अच्छे देखने को मिल रहे हैं, चाहे आप IRFC भी देखो और रेलटेल भी देखो। तो डेफिनेटली इसके काम में कोई दिक्कत नज़र नहीं आती, फंडामेंटल्स में कोई दिक्कत नज़र नहीं आती है। मेन दिक्कत आपको पता है प्रमोटर्स की होल्डिंग है। जब तक यहाँ पे आपको जो OFS देखने को नहीं मिलेगा तब तक आपको शेयर में भी तेजी देखने को नहीं मिलेगी। बाकी अगर Q4 के बारे में बात करें तो एक्सपेक्टेशन है कंपनी इस बारी आपको अच्छा खासा डिविडेंड दे दे एज अ फाइनल डिविडेंड। तो और यहाँ पे कंपनी के जो डिविडेंड प्रोफाइल है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी नज़र आती है। तो रीज़न आपको पता है कि कब से ग्रोथ आएगी, तो इस पर ज़्यादा डिस्कशन बनता नहीं है। मैं आपको डायरेक्टली अब दो स्टॉक पर लेकर चलता हूं जो कि आपको कॉर्पोरेट एक्शंस दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी का जो नाम निकल के आता है वो है BLS international services limited. Company आपको साढ़े तीन सौ के आसपास ट्रेड करते हुए नजर आ रही है। फ्राइडे को इसमें भी आपको बड़ी गिरावट देखने को मिली थी। तो डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कंपनी यहाँ पे आपको एक कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आने वाली है, यानी कि कंपनी आपको वन रेशियो वन का जो बोनस है वो देने वाली है। और एक्स डेट निकल के आती है थर्टीन्थ मई 2022, यानी कि 13 मई जो निकल के आती है डेट, वो एग्जीक्यूशन डेट है, उससे पहले पहले तक आपके पास इस पर्टिकुलर स्टॉक होने चाहिए, यानी इस पर्टिकुलर कंपनी के स्टॉक होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो पाओगे वन रेशियो वन के बोनस के लिए। तो डेफिनेटली अगर आपको बोनस के लिए ही जाना है, वैसे मेरे ख्याल से एक ये पर्टिकुलर रीज़न नहीं होना चाहिए किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए, लेकिन अगर आपको जाना ही है तो आप इसको कंसीडर कर सकते हो। अब मैं आपको दूसरा स्टॉक बता देता हूं जिसमें आपको एक कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिलने वाला है। कंपनी का नाम निकल के आता है बजाज होल्डिंग्स एंड इन्वेस्टमेंट। 5000 से ऊपर ये शेयर आपको ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है। फाइनेंशियल ट्रेंड अगर आप यहाँ पे देखोगे तो कंपनी की जो रेवेन्यूज और प्रॉफिटेबिलिटी है बहुत ज़्यादा अच्छी खासी देखने को मिल रही है, ग्रोथ बहुत ज़्यादा तगड़ी है और पिछले दो सालों में तो बहुत ही भयंकर आपको यहाँ पे मूवमेंट देखने को मिला है। तो यहाँ पे कौन सा कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिलने वाला है? कंपनी आपको यहाँ पे डिविडेंड देते हुए नजर आ रही है पच्चीस रुपये पर शेयर का, और इसकी एक्स डेट निकल के आती है 30 जून 2022, यानी कि अभी आपके पास काफ़ी टाइम है रिसर्च करने का। और अगर आपको यहाँ पे इसके फंडामेंटल्स अच्छे लगते हैं, कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा लगता है, तो डेफिनेटली आप इसमें अपनी पोजीशन बना सकते हो। तो पच्चीस रुपये का डिविडेंड कंपनी आपको देते हुए नजर आ रही है। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।